नमस्कार दोस्तों जानी केसे में आपका स्वागत हैं हम रोजाना स्वास्त सम्मंदि जानकारी लेकर आते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और साथी बेल आइकोन को जरूर दबाए जिससे की हमारे सबी फीडियो की नौटिफिकेशन मिले आपको सबसे पह नौर्मल से बहुत जादा पसिना आने लगता है जिसे आमतोर पर लोग इग्नोर कर देते हैं अगर आपको भी जादा पसिना आता है तो इसे बिल्कुल भी इग्नोर ना करें क्योंकि ये आपके लिए किसी बड़ी बीमारी का संकेत हो सकता है कई बार ये बीमारी गंबे रूप भी ले लेती है जब लोगों में ज्यादा पसिना निकलता है तो यह बीमारी का रूप ले लेती है जिसे हाइपर हाइड्रोसिस कहते हैं अगर बिना वर्काउट किये ही आपको ज्यादा पसिना आता है और आपकी स्कीन में चिपचिपापन मैसूस होता है तो आपक का रचन हो सकता है गर्मी के कारन पसीना आना तो नॉर्मन है लेकिन जब यह पसीना ज़ादा आने लगए तो यह rented-top के भी लगशन हो सकते हैं कई बार डिप्रेशन होने के कारन अर्मपीट में मोजूद इप्प्रोक्राइन ग्लैंस से पसीना निकलता है इसमें फैट और प्रोटिन के साथ बैक्टिरिया मिलकर अलग तरह की बदबू पैदा करती है जब बॉड़ी में इंफेक्शन हो जाता है तो बॉड़ी में मोजुद पसीने वाले ग्लैंस एक्टिव हो जाते है और बदबूदार पसीना निकलता है महिलाओं में फ्रेग्रिंसी के दोरान हार्मोंस, मेटाबोलिजम और ब्लड सर्कुलेशन में होने वाले बदलाओं के कारण उन्हें गर्मी ज़्यादा लगने लगती है जिसके कारण पसीना ज़्यादा आता है इसके अलावा बड़ती उम्रक के साथ आने वाले मेनोपॉस के कारण भी महिलाओं में ज़्यादा पसीने की समस्या देखी जाती है यह है इन बीमारियों से बचने के उपा बोटॉक्स यह इलाज हाइपर हाइडरोसिस से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है इसके लिए बोटॉलियम टॉक्सिन का इंजेक्शन लगा जाता है जिससे पसीने के लिए जिमेदार वेंज काम करना बन कर देते हैं आपको बता दे कि ये treatment करवाने से 4 मेने से इस समस्या से रहात मिल जाती है Antiperspirant जब ज़्यादा पसियना आये लगे तब इस पर काबू पाने के लिए ये antiperspirant का इस्तेमाल किया जाता है इस treatment से ज़्यादा पसिने की समस्या से राहत मिल जाती है लेकिन आपको बता दे कि इस से आपको खुजली की सिकायत हो सकती है ETS ये treatment उन मरिजों के लिए की जाती है जिनकी हतिली पर बहुत ज़्यादा पसिना आता है इसके अलावा ऐसे लोगों को चहरे पर भी ज़्यादा पसिने की शिकायत होती है दवाईया treatment लेने के अलावा market में बहुत सी दवाईया भी है जो की ज़्यादा पसिने की समस्या को दूर कर सकती है जैसे की glycoporylate इन दवाईयों से पसिने की समस्या तो दूर हो जाती है लेकिन इससे आपको die mouth और चक्कर जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है ध्यान रखे कि बिना अपने डॉक्टर की सला से कोई भी treatment या कोई भी दवय ना ले क्योंकि ये आपके लिए हनिकारक भी हो सकता है